हम खास तोर पे भारत जोरो यात्रा को ले करके सरकार का और भाजपा का क्या रवया रहा है उस पर बात करेंगे मैं सबसे पहले आपको ये कहना चाहता हूँ कि आप सब लोगों ने देखा है सुरू से ही जबसे इस यात्रा का एनाउंस्मेंट हुआ है जबसे इस यात्रा की घोशना हुई है खास करके भाजपा ने इस यात्रा पर चोतरफा हमला करना शुरू कर दिया इसके अलग-अलग बिंदू है सबसे पहला हमला ये बोल करके किया गया कि भारत तो जुड़ा हुआ है क्या जोरने के लिए निकले है भारत जो है दुनिया की सबसे बरी अर्थ विवस्था बन चुका है मुदी जी के नित्रित्में हम लोग दुबारा विशुगुरू बन चुके हैं भारत लगातार विकास कर रहा है तो एसी कौन सी जरूरत आन परी है कि आपको भारत जोरने की जरूरत है आप लोगों ने ये सवाल कहीं न कहीं सुना होगा देखा होगा आपके वाटसेप पे आया होगा आपने जो है अपने टिबी चैनल पे बीजेपी जब बोलती है इसको तो इसको चलाया होगा और चर्चाओं में भी भाजपा के लोग बार-बार ये बोलना शुरू किये कि भ भारत जब जुड़ा हुआ है और भारत जोरो यात्रा की कोई प्रसांगिकता ही नहीं है आपके नजर में तो आप इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं हेल्थ मिनिस्टर इतना इंपोर्टेंट पोस्ट होता है उनको क्या जरूरत है इंक बरबाद करने की फेपर बरबाद करने की बारत जोरो यात्रा को लेकर के लेटर लिखने की जिसकी जरूरत ही नहीं है उनके नजर में उसकी चर्चा वो क्यों कर रहे हैं पहला प्रस उनसे पूछा जाना चाहिए हम ये समझते हैं कि देश जुड़ा हुआ है जमीनी तौर पर भागौलिक तौर पर देश जुड जरूरी होते हैं जमीन भी जरूरी होती है और देश की संप्रभुता उसकी आजादी भी जरूरी होती है हमारे पास संप्रभुता है और उसी संप्रभुता के आधार पर जो है हम अपनी सीमाओं को लेकर के सुरक्षा को लेकर के सरकार से सवाल पूछते हैं कि हमारी संप् हेद भाव पैदा किया जाता है एक के खिलाफ जब दूसरे को खड़ा किया जाता है तो देश वास्यों को आपस में तोरने की कोशिश की जाती है और देश अगर भावनात्मक रूप से नहीं जुरा रहेगा तो आप जमीन से भी बहुत देर तक जोड़ के नहीं रख पाएं जोकि अगर नफरत का माहौल रहेगा तो देश के भीतर जो बुनियादी सवाल है रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिक्छा, स्वास, सरक, बिजली, पानी ये मुद्दे गायब हो जाएंगे राजनीती के भी मर्स से हमारी मंसा बिलकुल साफ थी तो जो लोग ये पूछ रहे तो आपकी भावना नहीं तूटती है, नौजवानों के सपने नहीं तूटते हैं, उसी भावनाओं को जोरने के लिए, उसी सपने को जोरने के लिए यात्रा है, तो पहला हमला उन्होंने ये किया कि भारत जोरो यात्रा की जरूरत क्या है, दूसरा हमला जब यात्रा शु की एक जिम्मेवारी होती है कि वो जब भी बोले तो सोच समझ करके बोले ताकि हम भी उनको फॉलो करें हम भी उनसे सीखें और मैं तो कहता हूँ कि आज अगर नेताओं की बाद पर भरोसा करके कोई ये स्टूडेंट उसको सच मान ले और परिक्षा में वही लिख दे तो व उन्हें हुए रिपरजेंटेटिव के द्वारा जूट बोला गया कि राहुल जी जो है विवेका नंद जी की मूर्ती पर नहीं गये थे तो दूसरा हमला उन्होंने किया कि यात्रा जब शुरू हो गई है तो उसको बदनाम करने का और यहीं पर यह बात रुकी नहीं फिर बात आ गई जूते पर फिर बात आ गई फीते पर फिर बात आ गई टीशट पर फिर बात आ गई दारही पर फिर बात आ गई महिलाओं पर और यहां पर भी वो रुके नहीं माने नहीं हर दिन कुछ ना कुछ निकालना शुरू किये और जब हकीकत में कुछ नहीं मिला तो उनका तीसरा हमला था, जो उनका dirty trick department जो करता है, कि किसी का सर, किसी के सर के ऊपर लगा दो, किसी का आबाज ने को पर चिपका दो, यात्रा को लेकर लेकर नकली वीडियो बनाना शुरू किये, यात्रा जब आगे चली जाती है, तो पिछे सरक खाली ही होगी, यातरा आगे बढ़ गई है तो उस खाली सरक का बीडियो बना करके दिखाते हैं कोई है ही नहीं अरे भाई जब कोई है ही नहीं कोई लोग यातरा में आ ही नहीं रहा है तो क्यों आपको अभी प्रोटोकॉल की याद परी है कुछ प्रोटोकॉल की जरूरत क्यूं है क्योंकि आप तो यहीं दिखा रहे हैं बीडियो बना बना करके कि कोई यात्रा में आही नहीं रहा है नहीं तो क्या पेड को मास्क पहना दें कि सरक लपेट करके कंदे पर रख ने राहूल जी के इसको भी लपेट करके कंदे पर ले जाएगे बीडियो नकली बीडियो कभी जो है तबली की जबात तो कभी कूच, कभी कूच नकली बीडियो बना रहे हैं जबकि यातरा में जो लोग सामिल हैं वो देखते हैं सबसे आगे इस देश का राष्ट्य धज होता है और जैराम जी दिगविजय सिंग जी इनसे हम नौजबानों को सीखना चाहिए कि लगातार वो जंडे के साथ चलते हैं हमारा सेवादल जो हमारे सुतंतरता अंदोलन के जमाने के जो गाने हैं उसको गाते हुए चलते हैं पीछे हमारा एक बैंड पार्टी होता है जो म्यूजिकली जो है देश भक्ति गानों को बजाता है और उसके पीछे वो राहूल जी चलते हैं तब जो है इस यात्रा के उपर जो है देश दुरोह जैसे कालिख लगाने की कुशिश करना चर्च जाते हैं तब भी बीजेपी को कोई दिक्कत नहीं है राहूल जी जब मजार पे जाएं मस्जित पे जाएं तब भी भाजपा को कोई प्रॉब्लम नहीं है मंदिर में जाते ही ऐसा लगता है जैसे भाजपा बालों को कोई जमाल गोटा खिला दिया हो अचानक से दस्थ होना शुरू हो जाता है क्या प्रॉब्लम है आपको इस देश का नागरिक इस देश का वेक्ति इस देश के किसी भी धार्मिक संस्थान पर जाने के लिए स्वतंत्र है आपका कोई जो है पिटेंट है क्या कि सिर्फ आप ही जाएंगे और नियम काईदे कानून ओम का चादर सीधा है ओम का चादर उल्टा है और ये वो लोग बना बुल रहे हैं जो गुफा में चस्मा लगा करके ध्यान करते हैं ये जो चल रहा है इससे मैं बस एक अर्थ निकालता हूँ कि इन्होंने बहुत कोशिस की कि इस यात्रा को इगनूर किया जाए इनसे इगनूर नहीं हो पा रहा है बहुत प्रियास किया बहुत समझाया अपने कारिकरताओं को कि यात्रा गुजर जाए बिलकुल खिरकी दरव दरवाजा बंद कर लेना इनसान की अपनी भी एक्छा होती है इंसान की अपनी भी बुद्धी होती है लोग खिड़की दरवाजा बंद कर लिए लेकिन चट पर छले fibre ऑफिस के और वहां से यात्रा को हेलो हाय करना शूरू कर दिया क्या करेंगे क्योंकि यह यात्रा जिन सवालों को ले करके चल रही है न वो कॉंग्रेस के सवाल नहीं है वो देश के सवाल है ये यात्रा इसलिए है कि इस देश में दिहारी मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं रिपोर्ट उठा करके देख लीजे ये यात्रा इसलिए है कि इस देश के नौजबानों के सपने टूट रहे हैं अब किसान के साथ-साथ नौजवान भी आत्मात्या करने पर विवस हैं। आप ब्यापारियों छोटे ब्यापारियों की हालत जा करके देखिए कि किस तरीके से उनके उद्योग धंदे उनका कारोवार जो है वो समाप्त किया रहा है। आप महिलाएं जब इसमें साम इसमान, महिलाएं, मजदूर, ब्यापारी, प्रोफेशनल्स, मीडिया के लोग, पुराने प्रोफेसर्स, फिल्म से जुरे हुए लोग, तमाम तरह के लोग इस यात्रा में सामिल हो रहे हैं। और जो दल की सीमा है, उस दल की सीमा से पड़े जाकर के यह यात्रा देश की बन चुकी है, इसलिए इनका जो क्लेम था न, कि सबसे बरे देश के लिए देश हित में सोचने वाले ये हैं, तो ये एक्सपोज होना शुरू हो गए हैं, और इससे इनको घबराहत है, इनको मालूम है कि कॉंग्रेस पार्टी इस देश की सबसे बरी विपक्षी पार्टी है, इस पार्टी ने इस देश को आजादी दिलाई है, और आजादी के ऊपर जो आँच आई है, उसको ले करके डट करके कॉंग्रेस सरकों पर उतर गई है, खड़ी हो गई है, तो अब इनको चिंता सताने लगी है, इसलिए अब नया बहाना आया है, कोई समझाए इन प्र इस बिमारी है, और इस बिमारी को ले करके राहुल जी इस देश के पहले नेता है, जो सरकार को सबसे पहले चिठी लिखे थे, और ये वो लोग सवाल पूछ रहे हैं, मुझे तो कभी लगता है कि कुछ special relation है बीजेपी का कोरोना से, उसकी रेली में नहीं जाता है, दूसर करती में जाते जाते कोरोना चला गया, चुट्टी पे चला जाता है, अराम करता है, ये मजाग बना दिये हैं, हम बार बार कह रहे हैं, सुरू से ले करके आज तक कोरोना को ले करके हमारी पार्टी गंभीर है, और जो scientific protocol होगा, वो सब के लिए होगा, ऐसा तो नहीं है कि बीजेपी के लिए नहीं होगा और कॉंग्रेस के लिए होगा, ऐसा तो नहीं है कि दूसरे आयोजन होगे, ये आयोजन नहीं होगा, वो सब के लिए होगा, तो उस पे जो है हम उसको follow करेंगे, जैसे पहले follow किया था, और सरकार को भी बताएंगे जहां सरकार गलती करेगी और जनता के सवाल को ले करके जो ये यात्रा है रोजी रोटी कपरा मकान सिक्षा स्वास सरक बिजली पानी के जो सवाल है ये यात्रा भी चलेगी इनको जितना दम लगाना है लगा लें ये इग्नोर करके देख लिए बदनाम करके देख लिए मंदिर क्यों जाते हैं मस्जि पैदल चलकर के पाउं से यात्रा कन्या कुमारी से दिल्ली पहुंच गई और दिल्ली जब पहुंच गई है न तो दिल्ली की तक्त जो है इनको हिलती वी नजर आ रही है तो एक बार और रिमाइंड करा देते हैं उनको जो पहले भी कहते थे इस यात्रा का उद्देश election नहीं emotion है आप emotion साफ रखिए इस यात्रा से आपको कोई threat नहीं होगा क्योंकि हम इस यात्रा के माध्यम से भीर नहीं जुटाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि इस देश के नागरिक अपने सवालों को ले करके नागरिक भीर नहीं अपने सवालों को ले करके इस यात्रा में सामिल हो और यह यात्रा जिस तरह से कन्या कुमारी से चली है यह यात्रा कस्मीर तक जाएगी यही हम लोगों को उम्मीद है और आप लोग सब अपने तरीके से यात्रा में सामिल हो रहे हैं जुर रहे हैं एक बार फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद